तो भगवान दूसरे अधायके 23 शलुक में बोल रहे हैं कि तुम यूद नहीं करोगे तो तुम्हें पाप लगएगा इससे पहले भगवान ने बताया कि तुम यूद करोगे तो तुम्हें दोनों फायदा है नहीं तुम्हारा धर्म भी पालान हो गया और भगती भी हो गई फायदा है वैसे अर्जुन तुम्हें धर्म से आ सकती हो मुझे पता है मगर फायदा तुम्हें दोनों मगर अगर तुम यूद नहीं कर रहे तो तुम्हें एक तुम धर्म तोड़ने का पाप लगएगा और तुम यूद्धा के रूप में भी अपना यश खोदोगे तुम्हारी बेस्ती भी होगी धर्म तोड़ने का पाप नहीं लगएगा धर्म तोड़ने का पाप क्यों लगएगा क्योंकि यूद करना तो भगवान की भक्ती है न भक्ती तो उसने छोड़ दी भक्ती छोड़ के अगर धर्म पालन नहीं करोगे तो पाप लगएगा मैंने यह समझाया था अभी जो भक्त नहीं है उनके लिए धर्म तोड़ना पाप है जो भक्त है वो भगवान की सेवा के लिए धर्म तोड़ेंगे कोई पाप नहीं है अब अर्जुन अगर यूद नहीं कर रहा तो उसने भगवान की सेवा छोड़ दी भगवान का आदेशना सेवा करना वो तो छोड़ दी अब तो वो भक्ती नहीं रहा तब भगवान कहे रहे, तब धर्म तोड़ना पाप लग जाएगा तुम्हारे लिए, बस, मैं गोपियों को पाप नहीं लगा था, मैंने बताया भी, गोपियों ने भी धर्म तोड़ा, पत्ती के सेवा छोड़ी, मैं गोप क्यों नहीं लगा, क्योंकि गोपियां क्या थी, उन्होंने सेवा के लिए छोड़ा, अर्जुन को इसलिए भगवान कह रहे हैं, पाप लगेगा, तो इस लोग से नहीं समझना चाहिए, कि अगर हम धर्म पालन करेंगे, तो हमें पाप नहीं लगेगा, जिरूरी नहीं है, अगर भक्ति नहीं कर रहे हैं, तो धर्म पालन करो ये धर्म पालन नहीं करो फिर भी पाप लगता है नगर अगर भक्ती नहीं कर रहे हैं तो धर्म पालन करना ज्यादा बैटर है धर्म पालन करोगे तो गड़बड़ी हो जाएगी कुछ तो चूज करना पड़ेगा ना दर्ण चूज कर लो, आधा अच्छा है, अल्टिमेटली पाप है, लोग सदेव तुम्हारा पियश का बर्णन करेंगे, और समाने वक्ति के लिए, अपियश तुम रित्यू से भी, बढ़कर है, भगवान बता रहें कि, वैसे अरजुन कहा सकता है, भगवान ठीक है, मुझे अपने यश की क्या चिंता है, ठीक है, करते रहें, भगत को क्या चिंता होती अपने यश की, ठीक है, मेरी बेश्ति करते रहें, मुझे क्या फरक पड़ता है बेश्ति हो जाएगी, मगर at least इतने लोगों का भट तो नहीं होगा, अर्जुन नहीं कहा रहा है न मतलब अगर मालीजी आपसे कहो अगर आपसे कोई कहा है कि देखो इतने लोगों को मार दो और तुमारा यश फैलेगा आप कहो गए भाईया छोड़ो यार मतलब अब मुझे का भक्तो दीन होता है ना उइसको अपने यश से कहलेना देना होता है मंगर भगवान आपसे आर्गुमेंट दे रहे कि अर्जुन तुमारा आपियाश होगा क्यू दे रहे है भगवान ऐसा भगवान कुछ जबfik मतलब इने यश से अर्चुन तो पहले ही कह रहा था पहले अधियाए में भगवान में लड़ाई नहीं लड़ूँगा मैं तो जंगल में बैटके संतुष्ट हूँ मुझे पूजाला प्रतिशा चाहिए ही निए मुझे राज्य भी नहीं चाहिए तो भगवान ऐसा गलत अर्गुमेंट क्यों दे रहे है कि लोग सदेव तुमारे अपियश का वरनन करेंगा और सम्माइने वक्ति के लापियश मुर्तियू से भी भगवान ऐसा क्यों कह रहा है अर्चुन को समझे प्राब्लम समझे नहीं समझे आप किसी को बोलोगे कुछ चीज तब तभी बोलोगे ने जब उसको जरूरत है है नहीं अगर मैं आप से बोलोगे कि पानी पीलो आपको मुझे जरूरती नहीं पानी की बोल क्यों रहे हो यही हो रहा है भगवान अर्चुन से कह रहा है क्यों कह रहे हैं वड़ोपा तातपरे में लिख रहे हैं पढ़ लो अब अर्जुन के मित्र तथा गुरु के रूप में भगवान कृष्ण अर्जुन को यूद से विमुखना होने का अंतिम निर्णे देते हैं अर्जुन यदि तुम यूद प्रारम होने से पूर्वी यूद भूमी छोड़ दोगे तो तुम्हें लोग कायर कहेंगे और यदि तुम सोचते हो कि लोग गाली देते रहें किन्तु तुम यूद भूमी से भाग कर अपनी जान बचा लोगे तो मेरी सलाई ये है अर्जुन का आर्ग्योमेंट है कि ठीक है मुझे गाली देते रहें उसमें क्या है मगर प्राब्लम यहाँ पर यह है कि अर्जुन कौन है अर्जुन को लोग क्या जानते है कि बच सित्रिय नहीं जानते है अर्जुन को क्या जानते है भाक्त अरजुन को तो यह कहते है न कृष्ण का भक्त है तो भगवान कह रहे है अरजुन तुमारी बेश्टी होगी तो किसकी बेश्टी होगी actually मेरी होगी ठीक है तुम्हें कोई मतलब नहीं है गाली खाने से मगर तुम्हें लोग कायर कहेंगे तो लोग ही कहेंगे न देखो कृष्णा नहीं सिखा है इसको कृष्णा की बेश्टी होगी इसलिए हमें आप कोई मतलब नहीं होता कि मेरी बेश्टी हो मैंकर फिर भी भक्त ऐसा कोई काम नहीं करता कि जिससे कोई बेश्टी हो क्यूंकि उसको अपने बेश्टी से मतलब ने इसको किसकी बेश्टी से मतलब है भगवान की इसलिए भक्तों को बहुत केरफुल होना चाहिए अपने जो भी हम कर रहे हैं न सोसाइटी में हमें सही से करना चाहिए कि लोग अगर हमें गाली देंगे तो सिधा क्रिश्ण के पास बात पहुचेगी क्रिश्ण के भक्त ऐसी होते हैं इसलिए भक्तों के पास responsibility ज़्यादा है जो भक्ति हैं वो तो कुछ भी कर सकता है वो तो कुछ भी कर ले क्या है उसको दो गाली पड़ेंगी किसी की उसकी बेस्ती हो रही है बाकि को कोई प्रवा नहीं है तो इसलिए जो जैसे मालेजे जो राज कुमार है उसको ध्यान से विभार करना पड़ता है न क्योंकि क्योंकि या जो या जो राजा के मंतरी होते हैं जो करमचारी होते हैं उनको ट्रेन कियाते हैं भी सही से करो क्योंकि तुम अभी किसके प्रदी नहीं दियो राजा के है नि जैसे आपके केंटोनिमेंट एरिया में अगर कोई सैनिक कोई गलत काम कर दे तो किसकी बेश्टी होगी पूरे मिलिटरी वालों को जाएगी कि यारे मिलिटरी वाले ऐसे ही है काम उस सैनिक ने किया है अब किसी का दिमाग कैसे कोई रोक लोगे तो मिलिटरी वाले कहेंगे हमें क्या पता यार उसका दिमाग खराब हो गया मगर लोग तो यह कहेंगे ना आपके मिलिटरी वाले में काम कर रहा था आपने ट्रेनिंग नहीं दी उसको सही से तो यही बात है अगर आप कुछ गलत काम करोगे तो वैसे तो किसी का भी दिमाग खराव हो सकता है मगर लोग कहेंगे कि देखो भगवान ने अभी इनकी गीता में ऐसी लिखा है बगवास सब लिखा है तो ऐसी वेभार करते रहते है इसलिए भगवान कह रहे है कि अरजुन तुमारी अपकीर्ती होगी तुमारी अपकीर्ती से मेरी अपकीर्ती होगी इसलिए युद से मत भ भागो, युद से भागना, तुम युद से भागना नहीं भागना, युद करना नहीं करना, अपने बारे में सोच के डिसीजन मतलो, मेरे बारे में सोच के डिसीजन लो, भगत हमेशा भगवान के बारे में सोच के डिसीजन लेता है, है नि, अपने बारे में सोच के डिसीज तो जैसे आप लोग प्रोग्राम करते हो तो प्रोग्राम में क्यों आते हो आप लोग जिनरली लोग अपने बार में सोच के आते हैं कि हम प्रोग्राम में जाएंगे और हमें सीखने को मिलेगा गलत नहीं है मगर एक अच्छा वक्त क्या सोच के आता है प्रोग्राम में की प्रोग्राम में जाके क्या होगा कथा सुनके क्या होगा भगवान की सेवा होगी सेवा कैसे होगी सेवा कैसे होगी भगवान की है ठीक है भगवान की कथा सुनेगे जो नया भक्त है न वो केबल भगवान के बारे में सोचते है जो advanced devotee है वो किसके बारे में सोचते है भगवान और वैशनव के बारे में नया भक्त को भगवान सी मतलब है बस भगवान को भोग लग गया? हाँ लग गया ठीक है बागी सारे वैशनव भूके बैटे भगवान को लगया ना ठीक है कोई प्राब्लम नहीं है ये नया भक्त है नय भक्तों के दिमाग में न केबल भगवान होते है वैशनव नहीं होते जैसे फर गजामपल ये था न कहते हैं एक महराज थे उनकी व्यास पूजा थी मतलब रादा गविंद महराजी वही बता रहे थे तो उनकी व्यास पूजा के दिन क्या हुआ उनकी फोटो को भोग लग गया महराज भूके बैटे है तो उनने का भाई तुमने सब व्यास पूजा कर ली अगर आप भागवान को भूग लगा तो इसका मतलब भगवान भूगे हैं अभी यह तो फोटो है ना अफॉर्स समक्ता भी करते हैं फोटो के दो पागवन के दोगते हैं अगर भुकतो को नहीं करेंगे नहीं करते हैं क्योंकि बैश्चनवों का मुख ही भगवान की अग्ये शाला है उसके द्वारा स्विकार करते हैं जो नया भक्त है वो ऐसा सोचता रहेगा जो पुराना डिवोटी है वो सोचेगा नहीं नहीं नया भक्त सोचेगा मैं कथा मैं क्यों आउंगा क्योंकि भगवान के बारे में सुनने को मिलेगा मगध अड़वान्स दिवोटी का सोचे गा कि मैं कथा में क्यू आँँगा क्योंकि और भगतों को उस से उत्साह मिलेगा नहीं अगर कोई हो गई नहीं कथा में तो अपने लिए काम मत करते रहो, पूरी लाइफ, अपने लिए तो सब कर सकते हैं, दूसरे भक्तों के बारे में सोचके भक्ती जादा उच्छ तरपे होती है, समझे नहीं समझे, यह इसलिए भगवान है यह श्लोक बोल रहे हैं, आप देख रहे हो, ऐसे आपको पता नहीं यह तो ओडिनरी आदमी बोलेगा, कि यार कर ले भाई या बेशती होगी, यह तो हम जैसे लोग बोलेगे, भगवान जब बोलते हैं, उसमें कुछ गंभीर, कुछ गंभीर बात होती है, कोई बच्चो वाली बात थोड़ा ना कर रहे हैं अरजुन से, अरजुन लड़ले पापी है कौरफ, तुम यूद चोड़के चलेगा, तुमारी बेस्ती हो गई, तुमारी बेस्ती के चकर मेरी बेस्ती करेंगे, कि कृष्णा ऐसे है, और नर्ग चलेगा है, मेरा बेस्ती अगर एक करें, तो हमेशा के लिए नर्ग चलेगा है, इसलिए यूद करना तो संत के पास एक भोगी आया तो भोगी नेका मुझे आशिरवाद दीजे तो संत ने क्या आशिरवाद दिया संत नेका कि तुम भोगी क्या बोला था नहीं नहीं भोगी को बोला था कि तुम हाँ उसको बोला था ना जीओ ना मरो उसको आशिरवाद दिया एक संत आया तो एक और साध हुआ है तो उसने बोला संत जी आशिरवाद दिया संत ने गा तुम हमिशा जीते रहो एक कसाई आया तो उसको संत ने आशिरवाद दिया तुम मर जाओ जल्दी से लोगों ने यह क्या हु रहे हैं तो संद ने गा देखो भोगी है जो भक्त नहीं है उसको मैने बोला शीकर मरेगा तो सीधा कहा जाएगा और जीएगा तो तुं हेमारी रहे तो मुझे यह कहना पड़ा ना जीओ न मरो तुम नहीं तरीकेश गड़ो बाड़ा है जो साधू है उसको मैंने आशिरवाद है जीते रहो साधू को आशिरवाद ये तुमारी मर्जी है तुम जीओ या मरो ये आशिरवाद दिया था क्योंकि साधू अगर जीएगा तो लोगों कल्यान करेगा मरेगा तो भगवान के बच लगए दोनों ही फायदा है कसाई को कसाई को आशिरवाद दिया था संत ने कि हमेशा जीते रहो कि यह कसाई मरेगा तो कहां जाएगा वो तो बहुत ही बुरे नर्क में गया इसलिए तुम जीते रहो हो सकता है बाइचांस कभी तुम सादू से मिलो और तुमारा तुमारा कल्यान हो जाए तो फिर तुम बच जाओगे सारे पाप कड़ जाएंगे भक्ती करने से बच गए बना तो तुम नर्क में गए इसलिए तुम जीते रहो आप देखरो कैसे अजीव संत भी अजीव से होते हैं आप असली संत के बाद जाओगे न तो आप घवरा जाओगे ये क्या हो किया कसाईगो यार उसने बोल दिया तुम जीते रहो और एक राजा और एक राजा आगे तो राजा को बोला तो फिर गड़बर हो जाएगी तो इसलिए गीता में भगवान जो बोल रहे हैं उसको depth में समझना होता है इसलिए भगवान ने का अरजुन तुम यूद करो तुमें लग रहा है यूद करने से मरेंगे मैं कहता हूँ यूद ना करने से मरेंगे और बुरे नर्ट में गए यूद करने तुमारे तीर से मरेंगे तो इनकी उच्गती होगी क्योंकि मेरे सामने मर रहे है न और अगर तुमने यूद छोड़के भागा यूद नहीं हुआ तो ये मेरी निंदा करेंगे पहले मेरी निंदा कर रहे है दुर्योदन कर करके कर करके हमेशा के लिए नर्ट चला गया तुम इसलिए भगवान हमें सिखा रहे है यहाँ पर कि भार से चीज़े कुछ और दिखाई देती है जब गीता के ग्यान से देखोगे तो कुछ और बिल्कुल ही कुछ और दिखाई देने लगेंगी असान श्लोक था ना मगर श्लोक अलग हो गया नहीं हो गया बिल्कुल और फिर भगवान कहे रहे है जिन जिन महान योध्धाओं ने तुमारे नाम तथा यश्च को समान दिया है मैं सोचेंगे कि तुम्हें डर के मारे युदभूमी छोड़ दी और इस तरह मैं तुम्हें तुछ मानेंगे भगवान वो लॉजिक दे रहे हैं आगे बस लॉजिक ही समझा रहे है तुमारे शत्रू अनेक प्रकार के कटू शब्दों से तुमारा वर्नन करेंगे तुमारी समर्थे का उफ़ास करेंगे तुमारे लिए इससे दुखदाई और क्या हो सकता है भगवान ये भी बर्दा आ रहे है अर्जुन तुमारी बेश्टी होगी तो तुम्हे तो दुख नी होगा मगा मुझे दुख होगा ये भी पॉइंट है नहीं क्योंकि भगत की बेश्टी होती तो भगत को तो कोई दुख नी होता किसको दुख होता है तुम अर्जुन से कह रहे है कृष्ण तुम यूथ करो मुझे पता है तुम्हें अपने मान समान की कोई इच्छा नहीं है वैशना को कभी नहीं होती मगर तुम करो क्योंकि तुम्हें कटू शब बोलेंगे अब कटू शब सीधा मेरे हिर्दे पे लगेंगे अब मुझे गुस्सा आएगा अगर में जो गुस्सा आ गया तो हमेशा के लिए नर्क में चले गए इसलिए भगवान कई लोजिक से बता रहे है अर्जुन यूद करना ही बैटर रहे हाँ पर धर्म भी फॉलो हो गया, भक्ती भी हो गई उनके पाप भी नहीं बढ़े बनना उनके पाप बढ़ जाएंगे तो कितना अच्छा लॉजिक दे रहे हैं भगवान आप देख रहे हैं अर्जुन ने सारे लॉजिक दिये पहले ध्यामे के मैं यूद नहीं करूँगा, इसको कहते हैं माया जब माया आती है न तो हम पूरे तरह लॉजिक से कन्विंस्ट होते हैं कि हम सही है कन्विंस्ट होते हैं नहीं जैसे हम कहते नहीं है जब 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 कर देगी, मगा घीता में भगवान ने फिर वोला अर्जुन तो नमंसको तुम बिल्कुली उल्टा सोच रहे हो तुम नॉंसेंस हो इसलिए भगतों के जरूरत होती है क्योंकि भगत नहीं होंगे तो आप अपने सोच साच के अपना जीवन में सोचो के मैं ठीक कर रहा हूं मगर हो सकता है बिल्कुली उल्टी डिरेक्शन में चल रहे हो जाना है पंजाब आप जा रहे हो साओध इंडिया जाना है उत्तर दिशा में आप जा रहे हो दक्षिन दिशा में इसलिए कभी भी पता है आप भगतों को मत छोड़ो बस ठीक है आप भगतों के पास नहीं जाएंगे भगतों बलड़ाई करते रहते हैं घर में भगती कर लेंगे घर में आदा अच्छी भगती होती है लॉचिक तो अच्छा है मगर जैसे आपने सोच लिए आप गए काम से खतम हो गया फिनिश हो गया अर्जुनकाजी लॉचिक अच्छे ते भगवान ने का नॉंसेंस यार तुम नॉंसेंस बात कर रहे हो इसलिए डिवोटीस के रहो हमेशा डिवोटीस के साथ प्राबलम तो होती है नहीं जहां दो दो चूड़िया होंगी तो खंकेगी नहीं घर में भी लड़ाई होती है जहां दो लोग होंगे वोग लड़ाई होगी चार डिवोटीओं के लड़ाई होगी मगर भगतों के समाज में फैदा यह है भोगी जो लड़ाई करेंगे तो गाली देंगे नहीं कुत्ते कमीने जो भी गाली देते हैं भग जब लड़ाई करेंगे तो क्या करेंगे तो भी काली देंगे मगा क्या हो देंगे तू कंस है तू रामण है एटलीस भगवान की लीला तो याद आ रही है भगतों के समाज में बहुत पाइद है सब कुछ भगवान से भगवान से connected होता है वहाँ जो अभगत के समाज में तो कुछ भगवान से connected नहीं है वो तो बिलकुल नॉंसेंस समसार है कृष्ण का समसार बहुत अच्छ है सो इसलिए भगवान यहाँ पर समझा रहे है कि अर्जुन मेरे अर्जुन को तो कह रहे है इसलिए हमेशा कोई भी decision लेना है किससे पूछना चाहिए भगतों से पूछ लो खुद से decision मत लो खुद से आपको बिलकुल सही लगेगा हो सकता है हो सकता है आपके जीवन खुशी भी बीच जाए यसे हम से कहीं लोग पूछते है कि प्रभु जी हम शादी करें नहीं करें तो मैं क्या answer देता हूँ आपकोर्स मैं कहूँगा नहीं तो सारी माता जी जाकर कहती है मुझसे कि प्रभु जी आप सबको नहीं बोलोगे तो हम किससे शादी करेंगे उनको बोल तो शादी कर ले तो मैं दोड़ना किसी को फसाओंगा शादी में तो हम बोलते हैं ठीक है मत करो मगर क्या होता है कि वो लोग फिर अपने दिमाग से सोचने लगते है जैसे कि वो आदा इंटेलिजेंट है नहीं यार अब शादी नहीं कर भूल टेम बन जाएंगे तो आगे जाके क्या होगा ऐसे होता है बहुत लोग पता नहीं आगे क्या होगा हमारे साथ हम क्या होगा फिर काम नहीं करेंगे नहीं करेंगे घर में रहते हैं घर में रहके भक्ती करते हैं जादा अच्छा होगा मेरी वाइब भी पत्नी होगी मेरी वाइब भी डिबोटी होगी मैं भी डिबोटी होगा दोनों मंगलार्ति में उठेंगे अच्छी भक्ति होगी वो प्रशाद बनाएगी भगवान की चर्छा होगी इतना मसा हैगा, अच्छी भक्ति होगी पता नहीं, fulltime मन के क्या होगा मंदिर में पता नहीं कोई कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा पैसे नहीं होगे पता नहीं क्या होगा तो वो सोच साथ के फिर शादी कर लेगा और आपको पता है जिसने शादी की वो कभी खुश वो नहीं रहे चाहिए डिवोटी भी हो यह तो शादी करके पता लगता है काँ फस गए बहुत अपने बनायते मंगल आरती में उठेंगे दोनों ही सोए पड़े आठ वे तक कोई मंगल आरती में नहीं उठता शादी के बाद कैसे उठ जाओगे इसका मतलब यह नहीं है कि अच्छे घरस नहीं होते अच्छे डिवोटी फैमली भी होती है ऐसा भी है अच्छे वाइफ घरस बेंट बहुत अच्छे डिवोटी होते है बच्चे भी डिवोटी होते है बहुत सेवा भी करते हैं मंदिर में ऐसी बात नहीं है और मंगल आरती सारे नियम फालो करते हैं ऐसे अच्छे घरस तेम अगर वो कम है रिस्क है शादी करना अब पता नहीं ना बाद में क्या हो जाए हो सकता अच्छा निकल जाए लोटरी है मतलब समझ लो लोटरी तो कमी लगती है है क्या कह रहे हूँ लगती काम है तो रिस्क है बहुत बड़ा इसलिए हम मना कर देते है भी जिसकी शादी हो चुकी है जब वो डिवोटी बन गए अगर उनका अच्छा चल रहा है अब कोई प्रावलम नहीं है मना नहीं कर रहे हैं उसमें भी भक्ती हो सकती है और अच्छे भक्त होते हैं मगर जिसे शादी नहीं की वो क्यों भसे वो भी आच्कल के जमाने में तो बहुत देंटरस है दैवोर्स इतमें हो रहे हैं एक सेकेंड में दैवोर्स वात है नि स्त्रियों के दिमाग आस्मान में ट्रेनिंग ही नहीं जब मिथ गढ़ाया होती है तो उसके पापाई बोलता है आजा तू घर देख लेंगे, देख लूँगा मैं उसको, देख लूँगा, वो घर वो ला लिया लो, वही से problem शुरू हो गई, पहले जमाने में नहीं होता है, पहले जमाने में बोलते थे तो वही मर, यहां आ नहीं सकती तू, ट्रेनिंग होती थी तो वहाँ पर उनको पतल पर लेते हैं, अपने मन से हो सकता है, आप सोच के, हो सकता है, हम किसी को बोले शादी मत करो, और वो शादी करके, सोच के, हो खुश भी रहे, मगर एक्चली क्या होगा, भगवान क्या हो गए, भगवान दुखी हो गया, क्योंकि उसने वैशनव की बात नहीं मानी, और बइसने के लिए हो सकता है, भगवान आपको अपने पस नहीं आ रहे देंगे, क्योंकि आपने यह नहीं सीखा कि भषनु गोलोग जाकर क्या करो गया, भषनु इसने की बात मानोंगे, अगर गोलोगमे जा गए आपने बात मानना करें, तो फिर क्या करोगे? वहाँ तो लड़ाई हो जाएगी वहाँ गहें कि तू आया है क्यों है भाईया तूने ट्रेनिंग क्यों नहीं लिए वैश्णव की बात मानना सो इसलिए हम भी ऐसे हर एक को नहीं बोलते कि शादी मत करूँ कि हमें पता है कि अगर वह हमारी बात मी मानेगा तो फिर भगवान के पास जाना का उसका ब्लॉक हो गया नहीं जा सकता वो इसलिए जो वैश्णव है बहुत सोच के बोलते हैं इसलिए जो गुरु है ना जो है वो ऐसे नहीं बोलते जिनको उनको लगता है कि ये नहीं रह पाएगा शादी के बिना उसको बोल देते हैं शादी कर लो कि ये आगया का उलंगन नहीं होए मगर जिसको उनको लगता है कि ये कर्स कर पाएगा उसको बोल देते हैं कि मत करो उसको बोल देते हैं अब फिर भी कर ले तो फिर तो उसके लिए problem हो गई मगर पते problem क्या होती हम जिसको बोलते हैं मेला Myalii जिसको हमें लग रहा है कि शादी के बिशम के बिना नहीं रह सकता हूं हम बोलता है शादी कर लो तो दूसरे सोचते है प्रभुजी ने इनको बोल दिया तो ठीक ही होगा फिर मैं गा ठीक नहीं है वो ठीक नहीं है प्रभुपाजी ने ऐसा प्रभुपाजी ने कहीं भक्तों को बोला शादी कर लो कहीं भक्तों को बोला है प्रभबाद ने खुश शादी कराई है खुश शादी कराई है गुरू की शादी करना ना करना अपने में कोई बड़ी बात नहीं है उसके वो matter नहीं करता, matter करता है, आप orders follow कर रहे हो नहीं कर रहे हो, matter हो है, इसलिए भगवान कहरे है, अर्जुन यूद करो, तुम बेफकूफ हो, तुम अपने मन से चल रहे हो, मैं यूद नहीं करूँ हो सकता है, यूद नहीं करने से अच्छा हो जाए, हो सकता है, यूद हो गई, इसलिए चलो छोड़ो, सब को सहला कर लेते हैं, अराम से रह लेते हैं, भगवान नहीं कर रहे हो सकता है, तुमारे डिसीजन से, यूद नहीं करने से, अच्छे हो जाए, मैं कर मेरा डिसीजन है कि यूद होगा, अगर तुमारे डिसीजन से अच्छा भी हो जाए तब भी वो बुरा है इसलिए कृष्णा यहाँ पर इन श्लोकों में कृष्णा यही समझा रहे है वैष्णवा गुरू की बात मानना जरूरी है जरूरी है जेम्स मॉन्ट बनने की कोशिश मत करो सुपरमैन, सुपर गल भक्ती में कुछ नहीं होता वो संसार में होता है ओके, सो यहाँ पर भग्वान ने section खतम ही हो गया 37 श्लोक में बोल रहे है कुंति पुत्र यदि तुम यूद में मारे जाओगे तो स्वर्थ प्राप्त करोगे और यदि तुम जीत जाओगे तो पृत्वी के समराजे कभोग करोगे भगवान अरजु को लालाच नहीं दे रहे यूद करने के लिए फॉलेटिशन नहीं है भगवान भगवान ने कह रहे है कि दोनों तरह से पैदाते द्रिर संकल्प करके खड़े हो और यूद करो तुम सुख या दुख हानी अलाब विजेया पराजे का विचार किये वे ना यूद के लिए यूद करो ऐसा करने पर तुम्हे कोई पाप नहीं लगेगा थर्टी एट स्लोप में फिर भगवान तो भगवान ने गीता का सार है ना तो भगवान ने पहले आत्मा और शरीर की चर्चा की अब फिर भगवान ने यहाँ पर चर्चा की क्या चर्चा की कि गुरू और वैश्नवों की आग्या मानना शुरूर यह उससे दोनों ही लाब होंगे धर्म भी हो जाएगा और भक्ती भी हो गई अब भगवान दूसरा टॉपिक शुरू कर रहे है यहाँ पर की भगवान की सेवा कैसे की जाती है अरजुन के लिए सेवा क्या थी यूद करना हमारे लिए सेवा क्या है अभी चैंटिंग करना प्रचार करना यह सेवा है ना तो मगर सेवा करने कि वक्त कुछ सोचना भी तो पड़ेगा, माइंड भी तो चलेगा सेवा करते वक्त, सेवा की क्रिया करते वक्त क्या सोचना चीए मन में अब भग्वान वो सिखा रहे यूग कि आप सेवा कर रहे हो मन कहीं और भाग रहा है, कहीं और ही चलता जा रहा है अब सेवा कर रहे हो और आप मन में सोच रहे हो, यार सेवा करके मुझे फिर double profit मिलेगा, तो गलत है ना फिर, सेवा करूँगा फिर मुझे पैसे बेलेगे, यह तो गलत है ना, तो क्या सोचना है, भक्त की मांसिकता क्या होती है, उस क्रियाओं के पीछे, अब वो दूसरे अध्याय को एक्स्ट्लेन करने आगे गीता में दूसरे अध्याय के एक्स्ट्लेनेशन है पूरी गीता मैंकर बुद्धिमान विक्ति है समझ के समझ जाएगा कोई प्राउब्लम नहीं सो कल हमें डिस्कस करेंगे कि आगे भगवान और क्या समझाना चाहते है, हरे कृष्णा कुछ पूछना है, कुछ कहना है, I'll stop here लाइक ओुष्म होच्प वाइक टुष्म